हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हो गई हूँ आप सबके लिए एक हेल्पफुल video लेकर। आज के इस video का टॉपिक होने वाला है फ्रेंड्स कि जैसे कि गर्मियों का टाइम चल रहा है और आपका छोटा बच्चा है तो आप लोग सोचते हैं कि गर्मियों में बच्चे को थोड़ा गर्मी से बचाने के लिए क्या पाउडर लगा सकते हैं, बच्चे को पाउडर लगाना सेफ है, कितने महीने के बच्चे को पाउडर लगा सकते हैं, साथ में पाउडर अगर लगा रहे हैं तो किस तरीके से लगाना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये भी इस video में मैं आपको बताऊंगी। क्योंकि आपको पता है कि डॉक्टर पाउडर लगाने को मना करते हैं, वो क्यों करते हैं, क्या बच्चों को पाउडर लगाने का सही तरीका होता है, ये सारी बातें इस video में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। एक एक छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको देने वाली हूँ बच्चों को पाउडर लगाने के बारे में। तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप सब video को पूरा देखिएगा। पूरी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं ना तो आपको पूरा video देखना ही पड़ेगा और चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करना पड़ेगा, क्योंकि इसी तरीके के हेल्पफुल video आप अपने बच्चे के लिए और अपने लिए देखना चाहते हैं तो इस चैनल को SUBSCRIBE करके पास में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको भी ऑन करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए। इससे क्या होगा, आने वाले सारे video का नोटिफिकेशन टाइम टाइम पर आपके पास पहुंचता रहेगा और आप सारे video इसी तरीके से देख पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से आज का video. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि डॉक्टर बच्चों को पाउडर लगाने के लिए क्यों मना करता है। जैसे कि आपका बच्चा न्यूबॉर्न है या मतलब सिक्स मंथ तक का है तो डॉक्टर का मानना होता है कि जब आप बच्चे को पाउडर लगाती हैं तो बच्चा पाउडर सांस के जरिए अंदर ले जाता है, जिससे बच्चे को इन्फेक्शन हो सकता है, सांस लेने में तकलीफ बढ़ सकती है। इसीलिए डॉक्टर बच्चों को पाउडर लगाने के लिए मना करते हैं। लेकिन वो इसलिए करते हैं क्योंकि महिलाएं क्या होती हैं, उनको सही तरीका पता नहीं होता है कि बच्चों को पाउडर कैसे लगाना चाहिए। आप अगर एक सही तरीके से, सही ढंग से बच्चे को पाउडर लगाते हैं तो इससे कोई परेशानी नहीं होती है। सबसे पहली बात यह है कि आपका बच्चा चाहे न्यूबॉर्न हो या कितने भी साल का हो, आप बच्चे को पाउडर सेफली लगा सकते हैं। बच्चों को पाउडर लगाने से कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन उसका तरीका हमें पहले जानना है कि बच्चे को पाउडर आखिर कैसे लगाना चाहिए और कौन सा पाउडर बच्चे के लिए सेफ है। तो फ्रेंड्स, मार्केट में बहुत सी कंपनीज के पाउडर मिलते हैं, हिमालय, जॉनसन Baby Powder, काफ़ी और भी कंपनियां आ गई हैं अब बेबी प्रोडक्ट में। तो आप पाउडर किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपको ओनली Baby Powder का ही बच्चों को इस्तेमाल करना चाहिए। ये नहीं कि अपना बड़ों वाला पाउडर उठाया और वो बच्चे को लगा दिया, क्योंकि आपको पता है ना कि बच्चे की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, तो बच्चे के अकॉर्डिंग ही बेबी प्रोडक्ट बनाए जाते हैं जो कि बच्चे की सेंसिटिव स्किन के लिए सुइटेबल हो। इसीलिए आप पाउडर क्या और जो कुछ बच्चे को प्रोडक्ट यूज़ कर रही हैं वो बेबी प्रोडक्ट ही होना चाहिए। ये मतलब कोई एडल्ट का, बड़ों का कोई भी प्रोडक्ट नहीं होना चाहिए। ओनली आपको अपने बच्चे को बेबी प्रोडक्ट का ही इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। तो आप पाउडर कोई सा भी ले सकती हैं, आप जॉनसन बेबी हिमालय जो आपको अच्छा लगे वो पाउडर आप यूज़ कर सकती हैं। अब जानते हैं बच्चों को पाउडर लगाने का सही तरीका। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात, डायरेक्ट जो पाउडर का डिब्बा होता है उससे पाउडर नहीं लगाना चाहिए। जैसे कि डायरेक्ट हमने पाउडर का डिब्बा उठाया और ऐसे छिड़कना स्टार्ट कर दिया, ऐसे कभी भी बच्चे को पाउडर नहीं लगाना चाहिए। जब भी आप अपने बच्चे को पाउडर लगा रही हैं तो पहले अपने हाथों को बच्चे से थोड़ा दूर ले जाइए, अपने हाथों पर थोड़ा सा पाउडर लीजिए, उसको रब कीजिए अपने हाथों में, फिर बच्चे को लगाइए। बच्चे की बॉडी पर, प्राइवेट पार्ट एरिया की जो साइड्स होते हैं उन पर लगाइए, बच्चे के फेस पर भी आप पाउडर लगा सकती हैं, लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में, ठीक है फ्रेंड्स। बच्चों को लाल दाने हो जाते हैं, रैशेस टाइप के हो जाते हैं, तो इसलिए आप बच्चे को पाउडर लगा सकती हैं, लेकिन सेम इसी तरीके से डायरेक्ट आपको डब्बे से पाउडर बच्चे को नहीं लगाना है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपको अपने बच्चे को पाउडर कैसे लगाना है और अब आप कोई भी गलती नहीं करेंगी। तो मिलती हूँ आप सबसे अब अगले video में। अपना ध्यान रखिए, अपने बच्चे का भी अच्छे से ध्यान रखिए, अच्छे से उसकी देखभाल कीजिए। Bye bye, thank you so much.